माइथोलोजी पर बॉलिवुड में कई फिल्म्स बनी हैं जन में कईयों को पसंद किया गया है लेकिन एक फिल्म ऐसी रही है जिसे नफरत और सिर्फ नफरत मिली थी वो है आदिपुरुश फिल्म के डायलोग्स ऐसे थे कि विवाद होना निश्वत है था लेकिन अब एक बार फिर भगवान राम पर फिल्म बन रही है एक्टर रनबीर कपूर की आने वाली फिल्म रामायन में वे भगवान राम का किर्दार निभाते में नजर आएंगे ऐसे में जब सालों तक टेल पाएंगे या नहीं कर पाएंगे वो तो समय बताएगा जिसी के बारे में पहले से कुछ कहा नहीं जा सकता अरुन गोवल ने अपनी बातों में आगे कहा कि रनबीर के अगर मैं बात करूं तो वो कंमाल के एक्टर है वो एक अवोर्ड विनिंग एक्टर है जितना मैं फिल्म के अगर बात की जाए तो ये फिल्म अगले साल यानि की दो हजार पच्चेस में दिवाली के मौके पर रिलीज हो सकती है इस फिल्म में रंबिर कपुर भगवान रामका और साइप लवी माता सीता की किरदार में नजर आएंगी रावन के लिए बेशक के जी एफ के रौकी भाई फेम यश के साथ ही मेकर्स आगे बढ़ रहा है पगवान हनुमान के लिए सनी दियोल को लिया गया है फिल्म के लीड स्टार्स की शूटिंग मार्च से शुरू होने वाली है सुत्रों की माने तो रावन का किरदार निभाने वाले यश इस फिल्म की शूटिंग जूनिया जुलाई से शुरू कर देंगे वे 15 दिनों में अपने किरदार को पूरा शूट करेंगे जुलाई तक रामायन के पहले पार्ट का शूट पूरा हो जाएगा मेकर्ज ने इस फिल्म के पोस्ट प्रोडक्शन के लिए डेर साल का समय निर्धार किया है ड्यून के अलावा जिन टेक्निकल क्रू ने लॉड आफ दी रिंग्स पर काम किया था उन्हें भी रामायन के निर्माताओं ने हायर किया है मौक शूट की प्रक्रिया को अमुमन हिस्टॉरिकल और माइथोलोजिकल जोनर की फिल्मों में यूज किया जाता है इसमें एक्चुल शूट पर जाने से पहले कलाकारों का स्पेशल शूट में मोशन कैप्चर किया जाता है वैसे फिल्म के स्टार कास्ट तो बेहद कमाल की है सब बहतरीन एक्टर्स हैं लेकिन क्या आप लोगों को लगता है भगवान राम, माता सीता, हनुमान जी और रावन के रोल में जिन एक्टर्स को कास्ट किया गया है वो अपने किर्दार में खरा उतरेंगे क्या आपको लगता है कि आदी पुरुष जैसी फिल्म को देख कर मेकर्स नहीं सीख ली होगी और इस फिल्म को उस फिल्म की तरह ऐसे ही बेकार सी नहीं बनाएंगे उस फिल्म में जिस तरीके से विवादित डायलोग स्टाले कहते हैं ऐसा इस फिल्म में कुछ नहीं होने वाला है रामायन फिल्म से आप लोगों की क्या पिक्षा है आप लोग क्या चाहते हैं कि इस फिल्म में क्या दर्शाय चाहे आप कमेंट करके जरूर पताए